Hello Everyone, Welcome to Raviditi Classes आज की वीडियो का टॉपिक है Important Summit 2023 इस वीडियो में हम जो भी आपके 2023 में Important Summit हुई है कोई Conference हुई है उन सभी से लेड़ेड़ा Most Important Questions को कवर करने वाले है फैंट्स मैंने सभी Questions selected और Important लिये है अगर आप किसी भी एक्जाम के तियारी कर रहे हैं तो ये वीडियो आपके लिए काफी जाधा useful रहने वाली है तो चले फैंट्स वीडियो को शुरू करते हैं First Question से काफी Important Questions कवर करेंगे और Question के साथ साथ जो Important Points होंगे आज बो भी बहुत जाधा Important है सो Complete जरू देखेगा वीडियो को पहला Question है Which Country Will Host The G7 Summit 2023 तो कौन सा देश चो है वो G7 शिखर संबेलन 23rd की मिजबानी करेगा तो इसे होस्ट करेगा Friends कौन सी कंट्री जापान अच्छा ये कौन सा एडिशन होगा तो ये मीं Important है 49th एडिशन होगा यहाँ पे बात आई है G7 की G7 का मतलब होता है Group of 7 इसकी Formation होई थी 1975 में Group of 7 मतलब इसमें 7 Countries शामिल है कौन कौन सी, Britain, Canada, France, Germany, Italy, Japan और USA तो ये 7 Countries का एक Group है जैसे कहते हैं Group of 7 जो इससे Last Summit हुआ था 2022 में 48th Summit कह लीजिए ये कहां पे हुआ था या इससे Host किया था Germany ने तो कुछ-कुछ Points हमारे लिए बहुत important है कि कोई Summit है उससे Host कौन सी Country कर रही है कौन-कौन से Members है और कौन सा Edition है ये सभी Points काफी ज़दा important हो जाते हैं तो आपकी एक्जाम में पूछे जा सकते हैं Next Question Where is the United Nations Water Conference 2023 held? So, संयुत राष्ट जल समेलन कहां आयोचेत हुआ? इसका आयोचेत किया गया फ्रेंट्स New York, USA में याद दखेगा ये जो Summit है फ्रेंट्स इस Summit को और्गनाईस किया ताजिकिस्तान और नीदरलेंड ने ये Second UN Conference है जो dedicated है water पे यानि जल को समर्पित ये दूसरा UN Conference है इससे पहले जो हुआ था वो मार डेल प्लाटा अर्जिंटीना में हुआ था 1977 में इसमें इंडिया की तरफ से अगर चेर्मेंशिप की बात करें यानि भारत की तरफ से अध्यक्षिता किसने की Very important point एक question अलग से यही बन जाता है देखिए कि अगर कोई summit है तो उसमें इंडिया की तरफ से कौन है ये याद रखिएगा तो गजेंदर सिंग शेखावत इनके पास में जल शक्ती ministry है इन्होंने जो है भारत की इसमें अध्यक्षिता गरी है तो मैं आप फिर से बोल रही हैं फैंड जो भी हम आज points को cover करने वाले है questions से related वो बहुत जादा important है Next question Where has Prime Minister Narendra Modi ji inaugurated the 8th edition of Rai Sina Dialogue 2023? Right answer है New Delhi तो Rai Sina Dialogue का जो 8 वर संसकरण है इसका उदगाटन किया Modi ji ने कहां पर किया? New Delhi में इसका उदगाटन किया गया इसमें Chief Guest कौन थी? तो इटली के जो Prime Minister है Georgia Meloni वो इसमें मुख्य अती थी थी इसकी theme क्या है? Provocation, Ur-Centunity, Turbulence, Light House in the Tempest Last जो Rai Sina Dialogue हुआ था 2022 में वो कहां पर हुआ था friends? तो वो New Delhi में हुआ था और इस पर का 2023 का कहां पी हुआ है? अगें New Delhi में तो याद रहेगा आपको अगला question है Which country will chair the G20 Summit 2023? Answer है friends, India तो G20 जो Summit है 2023 इसकी अध्यशिता करेगा भारत देश एडिशन होगा इसका ये 18th इसका लोगो है Lotus and Bloom आपने G20 वाला लोगो भी देखा होगा खिलता हुआ कमल जैसा लोगो है इसका थीम है वसुदैफ, कुटुम्बकम या कहले जे One Earth, One Family, One Future इससे पहले जो last यानि 17 G20 Summit हुआ था ये कहां पर हुआ था? इंडोनेशिया में हुआ था G20 के बाद करें तो इसमें इसकी स्टेबलाइश्मेंट हुई थी 26 September 1999 Group of 20 यान इसमें 20 Members हैं के जिसमें 19 तो Countries है और एक है European Union, तो ये हमारे Friends है important point अगला कुश्यन है Where is World Sustainable Development Summit 2023 held विश्व सतत विकास शिखर समेलन, कहां पर आयोचित किया गया? Answer है New Delhi, India में ये जो है करें मुझ समेट के बात करें तो ये ऐसा एक मात्र समेट है on Global Issues which is held among developing countries जो विकास शिखर देश है उनके बीचे समेट जो है वो आयोचित होता है इस पार हुआ इसका 22nd Edition, इसकी theme थी Main Streaming, Sustainable Development and Climate Resilience for Collective Action Next question से पहले कुछ important बात कर लेते हैं फेंट सब आरे जो yearly e-book है जनवरी से December 2022 की ये book आप easily download कर सकते हैं हमारी website से तो website का link आपको description में है आप उससे open करें वहाँ पे आपको book मेलेगी तो आप इससे जाड़ download करें इसमें ये जो book है ना जितने भी आपके देखें competitive exams हैं उनके लिए बहुत साथा जो है वो ये useful friends book है अगला question Next question है which country has hosted Munich Security Conference 2023 किस देश ने Munich सुरक्षा सम्मेलन 2023 की मेजबानी की है राइट आंसर है जर्मनी Munich Conference की बात करें तो ये start हुआ था 1962 में तो ये start हुआ था एक जर्मन मिलिटरी ओफिसर थे एवल्ट वोन कलाइस्ट उन्होंने जो है इसकी शुरुवात की थी 1962 में अब यहां पे ध्यानने के गए जो ये सम्मेलन हुआ इसमें इंडिया की प्रेजिडेंसी की यानि भारत की अध्यश्यता की एस शेशंकर जी ने जो की है ये आपका नई दिल्ली में समिट हुआ है ये जो कॉन्फरेंस है ये एकसाद लेके आया है लीडर्स को, पॉलिसी मेकर्स को, अकेडमीशियन्स, कॉर्पोरेट लीडर्स इन सभी को एक ही जगा पर लाया है जो की प्रोवाइट करेंगे की इकोनोमिक है जो एकोनोमिक चैलेंजिस है न देखिए उसका समधान प्रदान करना चाहते है तो उनको ये एकसाद लेके आता है ये समिट इसकी अध्यक्षिता करी प्राइम मिनिस्टर नरेंटर मूदीची ने इसकी थीम क्या है रेजिलेंस, इन्फ्लूएंस, डॉमिनेंस और ये कौन सा एडिशन था? 7th एडिशन Next question Which country has hosted the World Hindi Conference 2023? किस देश ने विश्व हिंदी संभेलन की मिजबानी की है? तो फैंट्स इसकी मिजबानी चोहे की है फिजी कंट्री ने Very important question फिजी कंट्री ने जोहे इसकी मिजबानी की है और यहाँ पर देखे कौन सा एडिशन है इसका? ये इसका 12th एडिशन है इसकी थीम याद दखीगा हिंदी Traditional Knowledge to Artificial Intelligence इससे पहले जो 11th World Hindi Conference हुआ इसको कुस ने कहां पर हुआ था? ये मौरिशेस में और पहला World Hindi Conference 1975 में हुआ था नागपूर, इंडिया में अच्छा अब हिंदी की बात हो रही है तो एक Important Day इससे रिलेट करता है जो की है World Hindi Day तो विश्व हिंदी दिवस्त कब मनाया चाता है? 10th of January को फेंड्स ये दिन मनाया चाता है याद दखेगा Important Day है 1023 Right answer is South Africa तो जो पंधरवा Brics शिखर संभीलन है इसकी मिजबानी करेगा South Africa Brics Summit जो है इसको दिखिए जो Brics के highest leader है जो member countries है जो 5 इसकी member countries है Brazil, Russia, India, China, South Africa तो एक के बाद एक जो है वो country से host करती है जैसे आब South Africa host किया इस बार करेगी इससे पहले आप देख सकते हैं तो China ने last host किया था South Africa के बाद अगला number किसका आएगा B से Brazil का number आएगा तो इस तरीके से जो है वो एक के बाद एक जो है वो इसके द्वारा host के जाती है countries के द्वारा अगला question है Where will the United Nations Climate Change Conference 2023 be held COP28 इसको आयज़ित किया जाएगा United Arab Emirates में COP28 जो है इसे Earth Summit या इसे Rio Summit के नाम से भी जानते हैं Conference of Parties COP की full form Conference of Parties Consist of countries They signed the original climate agreement in Rio de Janeiro in 1992 So COP में वो देश शामिल होते हैं जिन्होंने 1992 में जो Brazil के Rio de Janeiro में जो original climate agreement हुआ था उस पर sign किये थे वो सारी चर्ड कंट्रीज ना वो इसमें COP में शामिल हैं Last जो COP28 Conference हुआ था वो 2022 में जो हुआ था वो कहां पही हुआ था शर्म अलशेक इज़िप्ट में Next question Where has Prime Minister Narendra Modi ji addressed the One World TV Summit 2023 Right answer है वारानसी में जो है प्रदानमंत्री ने से summit को संबोधित किया है इंडिया ने जो TV उन्मूलन या TV को eradicate करने का टागेट रखा है वो है 2025 तक अगला question है Where is the 5th United Nations Conference 2023 on least developed countries held सबसे कम विक्से देशों पर जो पांच हुआ सयुन्त राष्ट सम्मेलन है ये कहां पर आयो जित हुआ तो ये सम्मेलन हुआ फ्रेंड्स दोहा कतर में LDC जो है यानि जो least developed countries यह है या the group of nations जिसको identify किया है United Nations ने ये जो countries इसमें high level of poverty है low level of human capital है and limited access to basic services जैसे healthcare education तो ये सारी जो services है काफी ज़दा सीमित है तो ये सारी countries जो है वो इस group में है अगला question which institute will host the third international conference 2023 on electoral integrity चुनावी अकंड़ता पर जो तीसरा अंतराष्टे सम्मेलन है इसकी मिजवानी कौन सा संस्थान करे का आंसर है election commission theme इसकी है inclusive elections and election integrity और addition कौन सा होगा तीसरा next question where is the global conference on digital health 2023 organized answer is new Delhi तो नई दिली में digital स्वास्थे पर जो वैश्विक सम्मेलन है ये आयोजित किया गया है union health और family welfare minister मन्सुक मांडविया जी ने इस conference को address किया इस conference की theme क्या थी taking universal health coverage तू दा लास्ट सिटीजन अगला question where has Interpol's third young global police leaders program 2023 been organized इसे organized किया गया कहां पे New Delhi, India में Interpol की बात यहां पे हुई इसकी full form है International Criminal Police Organization इसकी stabilization हुई 7th of September 1923 को headquarters इसका Lyon France में है chairman का नाम है Ahmed Nassar Al Raisi और member countries है 195 अगला question where is 19th World Wildlife Conference 2022 organized तो 19-वा जो विश्व वन्यजीव सम्मेलन है यह आयोजित की यहां पे किया गया तो पनामा में इसका आयोजन किया गया Cities की full form है Convention on International Trade in Endangered Species of Wild Fauna and Flora जो पहली conference हुई थी वो 1975 में हुई थी और इंडिया ने जो है वो इंडिया जो है इसको 25th participating country बना था इंडिया ने participate किया था 1971 में इससे पहले अगर हम बात करें यह तो 19th की बात हो रही है जो 19-वा वन्यजीव सम्मेलन है वो पनामा में हुआ इससे पहला जो 18th World Wildlife Conference हुई थी यह हुई थी राइट आंसर है इंडौर, मध्य, प्रदेश थीम इसकी क्या है डाइसपुरा, Reliable Partners for India's Progress in Amritkal इसमें Chief Guest कों थे तोग्याना के President मोहम्मद इर्फान अली और Special Guest थे इसमें चंद्रिका प्रसाज संतोखी जो की Republic of Surinam की President है Next Question World Economic Forum Summit 2023 यह कहां पर आयोजित किया गया तो इसका आयोजित हुआ फ्रेंड्स दावोस, स्विजलेंड में इसकी थीम क्या है Cooperation in a Fragmented World Edition कौन सा है इसका यह 53rd Edition इंडिया को इसमें रिप्रेजेंट किया Union Minister अश्वनी वैशनो मनसुक मांडविया Smriti Rani, R.K. Singh और महराष्ट के Chief Minister एगनात शिंडे Next Question Who has shared the high-level Ministerial Meeting of the United Nations Security Council from India इंडिया की तरफ से देखे इस Meeting की अध्यक्षिता किस ने की तो इस Meeting की अध्यक्षिता करी है External Affairs Minister Dr. S. Jaisankar ने और यह Meeting कहां पर हुई New York, USA में UNSC मतब United Nations Security Council इसकी Stabilisement हुई 1945 में Headquarter इसका New York, USA में है Next Question Which country will host The Shanghai Cooperation Organization Summit 2023 इसकी मेजबानी करेगा इंडिया जो है Shanghai सयोग संगटन शिखर संबेलन 2003 इसकी मेजबानी करेगा addition यह होगा इसका 23rd पहली जो Tourism और Cultural Capital है SCO की कौनसे एर के लिए 2022-23 के लिए वो कौनसी है वो है वरानसी उत्तरपरदेश बहुत important point है Shanghai Cooperation Organization Summit जो 2022 में हुआ था उसे host किया था समरकंद उजबेकिस्तान ने SCO की बात करें तो इसकी Stabilisement Friends 2001 में हुई थी Headquarter है Beijing, China में Secretary General है Valaadimaar Norob और Secretary और Mahas Achieveंस के Zhang Ming अगला कुश्चन है Where has the 5th United Nations Environment Assembly been organized to deal with plastic pollution Plastic producers से निपटने के लिए पाचवी सायूत राष्टर परियावरन सभा का आयोजन कहां किया गया Nairobi, Kenya में इसका आयोजन किया गया इस मीटिंग में भारत की तरव से अध्रशिता की भुपेंदर यादव चीने के Environment Minister है इंडिया के Theme इसकी क्या है Empowering Nature Actions to Achieve the Sustainable Development Goals United Nations Environment Assembly की formation हुई थी June 2012 में Next question देखिए Where has Prime Minister Narendra Modi ji inaugurated the Global Milits Conference 2023 इस Conference का उद्गाटन किया गया Friends New Delhi में अच्छा मिलिट से एक बहुत important बात यादर किया कि जो 2023 जो ये साल है 2023 का इसे डिकलेर किया गया है International Year of Millits पोस्ट सकते हैं कि कौन से इयर को डिकलेर किया गया अगला question है Where is the 19th BIMSTEC Ministerial Meeting 2023 held? 19 वी जो BIMSTEC मंत्री स्थिये बैटक है इसका आयचन किया गया Bangkok, Thailand में इस मीटिंग की अद्धक्षिता की Don Pramud Vinay जो की Thailand की Deputy Prime Minister है और इंडिया की चेर्मेंशिप की राजकुमार रंजन सिंग ने ये External Affairs विदेश राज्य मंत्री है BIMSTEC की बात करते हैं Full Form याद दखी का B.O. Bengal Initiative for Multi-Sectoral Technical and Economic Cooperation Stabilishment इसकी हुई 6 June 1997 Headquarter है इसका ढाका बांगलादेश में Secretary General का नाम है Tenzin Legfrail साथ इसकी Member Countries है Bangladesh, Bhutan, India, Nepal Shri Lanka, Myanmar और Thailand Next question Who has presided over The Regional Conference on Drug Trafficking 2023 Madak Pradhatu की तसकरी पर जो छेत्रे सम्मिलन है इसकी अध्यक्षिता करी Home Minister अमिश्या हाजी ने यह जो Convention है Is being organized इसको organized किया गया ताकि जो drug smuggling है जो मादक पधार्तों की तसकरी होती है उसको रोका जा सकी क्योंकि C route के तरो काफी जादा जो है अगर आप देखो तो smuggling होती है उन सभी को रोका जाके सकी एक तरीके से strict action लिया जा सकी उनके उपर Next question Where has the Indian Coast Guard organized the 4th Colombo Security Conclave 2023 to discuss the challenges of the Indian Ocean region तो ये जो 4th Colombo Surakshah Conclave हुआ इसका आयोजन कहां किया गया कॉलकाता में फ्रेंट्स इसका आयोजन किया गया इसमें बांगलादेश, मालदीप, मौरिशियस, शेशेल, श्रीलंका के जो representatives थे और national stakeholders थे maritime sector के उलोंने जो है वो इसमें participate किया अगला कोशन है वेर वोर्ज दी फर्स्ट सुप्रीम ओर्डिट इंस्टिटूशन 20 सीनियर ओफिस्टर्स मीटिंग 2023 हेल्ड तो गुवाहाटी असम में फ्रेंट्स इसमीटिंग का आयोजन किया गया इसमीटिंग को अटेंड किया इसमीटिंग को अटेंड किया इसकी थीम क्या रही Blue Economy and Responsible Artificial Intelligence तो ये इसकी थीम रही नेक्स्ट कोशन वेर वोज दा फर्स्ट मीटिंग ओफ इंडिया सेंट्रल एशिया जॉइंट वर्किंग ग्रूप 2023 ओन दे इशू ओफ अफगानिस्तान अफगानिस्तान की मुद्दे पर जो भारत मद्धी है एशिया सयुक्त कारिय समों की बैठक होई पहली ये कहां पर जो है वो बैठक आयोजित की गई तो इस बैठक का आयोजित किया गया फ्रेंड्स न्यू डेली में इस मीटिंग को अटेंड किया इंडिया, कजाकिस्तान, तुर्कमेनिस्तान और उजबेकिस्तान के जो स्पेशल एन्वाइस है और सीनियर ओफिशियल से उन्होंने इस मीटिंग को अटेंड किया इसमें इंडिया की तरफ से चेर्मेंशिप की राजीव चंदर शेकर ने जो की यूनल मिनिस्टर है और स्टेट फॉर इलेक्ट्रोनिक्स और इन्फॉर्मेशन टेक्नलोजी के तीम इसकी क्या है स्ट्रेंथन एडवांस्ट एशियान इंडिया एकोनोमिक टाइस्टो स्ट्रेजिक बिसनेस पार्टनर्शिप एशियान की फुल फॉर्म में अस्टोसियेशन ओफ साउथ इस्ट एशियन नेशन्स स्टिबलाइश्मेंट हुई एट ऑगस्ट नाइटीन सिक्स्टी सेवन में हिटक्वार्टर्स का जकार्था इंडोनेशिया में है चेर्मन है ली सिन लोंग और सेकेर्टरी जनल है लिग जोग होई और मेंबर कंट्रीज है टेन पहली लेबर ट्वेंटी मीटिंग टुटाउसेंट ट्वेंटी त्री ये कहां पे आयोजित होई तो फैंट्स इसका आयोजिन किया गया अमरिस्तर पंजाब में अगला कोशन In the year 2023, the first conference of Navy Commanders was organized on which indigenous ship? तो किस ship पर नौसियना Commanders का पहला सम्मिलन आयोजित किया गया? Ship का नाम है INS Vikrant और वेन्यू उसका याद रखेगा Arabian Sea. Next question, which country has hosted the 2023 meeting of foreign ministers of the member countries of QAID? QAID के जो foreign ministers की बैटक है, इसकी मिजबानी किस देश ने की? इंडिया ने friends इसकी मिजबानी की, इस meeting की chairmanship की execution करने और इसका venue कहां पे था? इंडिया में, New Delhi में. QAID की बात हो रही है, यहाँ पे तो QAID जो है, जो गूरूपे इसमें चार कंट्रीज हैं, कौन-कौन सी? इंडिया, जपान, यूएस और और अस्ट्रेलिया. अगला question, where is the 23rd Commonwealth Law Conference 2023 held? 23rd जो रास्टमंडल कानून है, यह कहां पे आयजित किया गया? इसका आयजित किया गया है, Friends Goa में. यह जो conference से यह provide करती है, एक opportunity for Commonwealth colleagues to debate current issues affecting the legal profession. तो जो legal profession को जो भी affect कर रही है, current में जो issues है, उन पे debate करने का जो है, यह opportunity देती है, यह conference. अगला question है, where has President Drapadi Murmuchi inaugurated the 7th International Dharm-Dham Conference 2023? तो इस conference का उद्गाटन Drapadi Murmuchi ने किया, कहां पे? बोपाल, मध्यप्रदेश में. इस conference की theme रही, Eastern Humanism for the New Era. Next question, where is the G20 Finance, Ministers and Central Bank Governors meeting 2023 held? आंसर इस Bengaluru. तो Bengaluru शहर में G20 वित मंत्री और केंद्रिय बांक के गवर्नर्स की बैठक आयोजित की गई. इसमें देखिए जो Global Economy, Health, International Taxation से लेटे जो issues हैं, वो सभी issues इस meeting में discuss किये गए. इस meeting के अध्यक्षिता करी निर्मला सीता रमर्ची ने, इनके पास में Finance Ministry है, और इसकी सहे अध्यक्षिता की, यानी co-cheared इसके को किसके दोरा किया गया? RBI की गवर्नर शक्तिकान दास. वेर हैस Union Railway Minister अश्वनी वैष्णो इनागरेटेग देखिए सेमिकॉन इंडिया कंवेंशन का उद्गाटन किया. अगला कोश्यन Who has chaired the 49th meeting of GST Council in 2023? 2023 में GST Council की जो 49th बैठा किया, इसकी अध्यक्षिता किसने की, तो Finance Minister Nirmala Sita Ramarji ने Francis की अध्यक्षिता की, इसका आयोचन, तो इसका आयोचन कहां किया किया? New Delhi में. अगला कोश्यन देखिए Who has inaugurated India's first Model G20 Summit 2023? तो भारत के पहले Model G20 Summit का उद्गाटन किसने किया? G20 के शेरपा, अमेताप कान्त. Offense इसका आयोचन कहां पे किया गया? तो मुंबई में जो है, वो इसका आयोचन किया गया. अगला कोश्यन है Where has the 30th National Children's Science Congress 2023 been organized? तो इससे organized कहां पे किया गया? Friends, एहमदाबाद में तीसवी राष्टे बाल विज्ञान कॉंग्रेस का आयोचन किया गया. अगला कोश्यन देखिए Where is the first B2B Global Conference and Exhibition on Traditional Medicine 2023 organized under the SCO? SCO के तहट पारंपरिक चिकिसा 2023 पर जो पहला B2B वैश्विक सम्मेलन और प्रदर्शनी है, ये कहां आयोचित की गई? तो इसे गुवाहाटी असम में आयोचित किया गया. Next question Where is the first Women 20 meeting 2023? तो पहली जो महिला 20 बैठा कुई G20 के तहट ये कहां पे हुई? संभाजी नगर महाराष्ट में इसका आयोचन किया गया. Women 20 जो है एक Official Engagement Group है under the G20, जिसकी Stabilisement हुई थी 2015 में, during the Presidency of Turkey. Theme इसकी रही Pursuit of Gender Equality, Equity and Dignity for Women-Led Development. Next question Where is the Asia largest Life Sciences and Healthcare Convention, BioAsia Summit 2023 organized? BioAsia जो Summit है इसका आयोचन कहां पे किया गया? तो हाइटरबाद शहर में इसका आयोचन किया गया. ये कौनसा edition हुआ? 20 वा edition हुआ. इसकी theme रही Advancing for One, Shaping the Next Generation of Humanized Healthcare. Next question है, Where is the 7th Annual Defense Dialogue between India and Sri Lanka held? Right answer है, New Delhi. भारत और शिलंका के बीच जो साथवी वार्षिक रक्षा वारता हुई, इसका आयोचन किया गया नई दिल्ली में. इस meeting के दौरान, दोनों देशों की बीच में जो भी defense cooperation, जो भी देखे, रक्षा, जो रक्षा सयोग activities चल रही है, उनको यहाँ पे revive किया गया. इंडिया के तरव से भारत के अध्यक्षिता करी गिरिदर अर्माने जी ने जो के defense secretary है और शिलंका के अध्यक्षिता करी जनरल कमल गुरतनी. Next question, where is the first conference event of I2U2 Business Forum 2023 held? तो I2U2 Business Forum का पहला जो सम्मेलन है वो अबुधाभी UAE में इसका आयोजन किया गया. I2U2 मतलब इसमें इंडिया है, इसराइल, UAE और USA चार कंट्रीज हैं, इसे West Asian Quad के नाम से भी जाना जाता है. Next question, where has the 18th World Security Congress been organized? तो friends, इसका आयोजन कहां किया गया? जैपुर, राजस्थान में. Theme इसकी रही, इसका Congress की railway security strategy, responses and vision for the future. अगला question, where is the India-Egypt 3rd anti-terrorism joint working group meeting held to combat global terrorism? वैश्विक आतंकवास से निपटने के लिए, जो भारत में इसर तीसरी आतंकवाद विरोधी कारेसमों की बैठक है, इस बैठक को आयजन कहां पे किया गया? तो नई दिल्ली में इसका आयजन किया गया. इंडा की साइट से महावीर सिंगवी, जो की Joint Secretary है Counter-Terrorism Ministry of External Affairs की, इन्होंने इसमें भारत का नित्रत्व किया. जबकि इजिप्ट की साइट से अगर हम बात करते हैं, तो कौन थे जुनोंने लीड किया? मुहम्मद फौद एहमद. Next question, who has inaugurated the International Conference on Natural Farming 2023? प्राकृतिक खेती पर जो अंतराश्टे सम्मेलन है, इसका उद्घाटन किस ने किया? मनिपूर की गवर्णर अनुसोया उईके ने. इस कौनफरेंस में अगर बात करें, पार्टिसिपेट किस ने किया, तो बांगलादेश, नेपाल, सिंगापूर, थाइलेंड, जर्मनी, इंग्लेंड और यूसे के जो डेलिजेट से जो प्रतिनिदी हैं, वो इसमें शामिल हुए थे. इस कौनफरेंस समिट की थीम रही, नाचुरल फार्मिंग फॉर रेविटाइज लिंग, इन्वारमेंट अन्ड रेजिलेंट एग्रिकल्चर. अगला कोशन, वर्ड गवर्मेंट समिट, विश्व सरकार शिखर सम्मेलन, कहां पे आयो जी तुहा? तो इस सम्मेलन का आयोचन किया गया, दुबई, UAE में, और इस सम्मेलन की थीम क्या रही, शेपिंग फ्यूचर गवर्मेंट्स, तो जो थीम होती है ना, यह आप लियाद रखेगा, एक्जाम में डारेक्ट के बार कोशन थीम से ही पूछ लिया जाता है. अगला कोशन है देखिए, वेर हैस प्राइम मिनिस्टर नरेंदर मोजी जी इनागरेटेटेड एशिया बिगिस्ट एएरशो एरो इंडिया 2023, एरो इंडिया का शुभारम कहां किया गया, बेंगलूरू शहर में, यह कौन सा एडिशन था, इसका 14th और थीम इसकी क्या थी, दर रनवे टुआ बिलियन अपर्चुनिटीज नेक्स्ट क्वेस्टिन वेर वस दी मीटिंग आफ SCO सुप्रीम ओर्डिट इंस्टिटूशन लीडर्स हेल्ड SCO के सुप्रीम ओर्डिट इंस्टिटूशन की जो नेताए हैं उनकी बैठक कहां आयोची तुई तो लखनव उत्तर प्रदेश में Francis के बैठक का आयोचन किया गया इंडिया की तरव से धक्षिता करी गरीश चंदर मुर्मु जी ने जो की इस टाइम पर कंट्रोलर और और ओर्डिटर जनरल है एडिशन इसका था सिक्स्त और थीम इसकी क्या है Use of Emerging Technologies in Auditing Next Question Which city has hosted the United Nations 27th Climate Change Meeting 2022 जिसे कहते है COP27 तो COP27 की मिजमानी की Egypt के शहर Sharm al-Sheikh ने जो Global Shield Summit Scheme है इसे launch किया इस conference में to provide fund to country जोकि climate disaster से सफर कर रही है countries उनको fund provide करने के लिए Global Shield Scheme को इस conference में शुरू किया गया इंडिया के तरव से अधिशिता की भूपेंदर यादव जी ने और COP27 ने उसने पहला जो summit हुआ था वो Glasgow Scotland में हुआ था अगला question है which country has hosted the 90th यानि नभीवी General Assembly जो है Interpol की 2022 की इसकी मिजवानी की सेशने की तो फेंड्स इंडिया ने जो है इसकी मिजवानी की 91 जो General Assembly है ये कहां पे होगी वियन्ना में इंडिया जो है Interpol का one of the oldest member है और इंडिया ने इस organization को 1949 में जोइन किया था अगला question है which country has hosted the 59th Asia Pacific Broadcasting Union General Assembly 2022 तो इस महसभा की मिजवानी किस country ने की है इंडिया ने इसकी theme क्या है Serving the people Media's role in times of crisis ABU यानि Asia Pacific Broadcasting Union की stabilization in 1964 में headquarters का है Kuala Lumpur, Malaysia में अगला question Where is the 17th Asia Pacific Regional Meeting of International Labour Organization held अंतराष्टे श्रम संगटन की सत्रवी Asia Pacific छेत्रिय बैटक कहां पे आयोजित की गई तो Singapore में Francis का आयोजिन किया गया International Labour Organization की stabilisement 1919 में हुई इसका headquarter है Geneva, Switzerland में अगला question है Next question है In which city the annual meeting of River Cities Alliance धारा 2023 has been organized तो बात करते हैं इसकी इसकी चेर्मेंशिप की जो 2022 में हुआ था देखे उसकी चेर्मेंशिप की Jen Stoltenberg ने addition हुआ था 32nd NATO का headquarter है Brussels, Belgium में Next जो नाटो समिट है 2023 का ये कहां पे होगा Vilnius, Lithuania में Next question है Who has shared the first I2-U2 Summit 2022 from the Indian side भारत की तरव से जो पहला I2-U2 शिख सम्मेलन हुआ उसकी अध्यशिता किसने की Prime Minister Narendra Modi ji ने I2-U2 मतलब है India, Israel, USA और UA इसको West Asian Quad भी कहा जाता है Next question 48th G7 Summit 2022 की मिजबाने किस देश ने की तो कौन सी कंट्री ने होस्ट किया इसे जर्मनी ने और इसमें इंडिया की अध्यक्षिता की Prime Minister Narendra Modi ji ने G7 Conference में जो Countries को invite किया गया वो कौन कौन सी है इंडिया, सेनेगल, इंडोनेशिया और South Africa अगला question है 12th Ministerial Conference of World Trade Organization तो WTO की जो 12th मंत्री स्तरिय सम्मेलन है ये कहां पे आयजित किया गया आंसर इस जेनेवा, स्विजलेंड भारत की तरव से अध्यक्षिता की पियोश कोयल जी ने पियोश कोयल जी के पास में Commerce Ministry है और इंडोने भारत की तरव से इसकी अध्यक्षिता की अगरा कोशन है वेर इस दा इंटरनाशनल SME Conference 2023 और इंटरनाशनल जो SME सम्मेलन है इसको आयजित किया गया नई दिल्ली में और ये इसका एडिशन कौन सा था थर्ड एडिशन नेक्ट कोशन वेर इस दा मीटिंग ओफ Tourism Ministers of SCO in 2023 2023 में SCO के परिटन मंत्रियों की जो बैटर कै ये वारानसी उत्तर प्रदेश में आयोजित की गई वारानसी को ध्यान रखेगा कि SCO की पहली कल्चर कापिटल भी इसको डिजाइन किया गया है Next question Where is the first joint conference of Chiefs of Army Staff of India and African countries 2023 held तो पुने महारास्ट में ये सम्मेलन का आयोजित किया गया Next question Marine pollution यानि Marine pollution जो समुदरी प्रदूशन है उससे निपटने के लिए United Nations Ocean Conference कहां पे आयोजित किया गया Lisbon, Portugal में इस conference में इंडिया के तरफ से अधिशिता की जितेंदर सिंग ने एडिशन इसका ये था Second World Economic Forum की बात करें 1971 में इसकी Stabilisement होई और Headquarter है इसका कुलोगनी स्विजलेंड Next question है Which country has chaired the One Ocean Summit 2022 to conserve the oceans One Ocean Seekers सम्मेलन 2023 तेहिस की अधिशिता की France ने भारत की तरफ से इसमें भारत को जो इस भारत का नेतुरत्व किया है नरेंदर मोदी जी ने किया Where is the 110th edition of International Labour Conference 2022 held? अंतराश्टे स्ट्रम सम्मेलन 2022 ये आयोजित कहां पे किया गया जेनेवा, स्विसलेंड में इंडिया की तरफ से चेर्मेंशिप की भुपेंदर यादव ची ने ILC मतलब है International Labour Conference अगला कोशन है Quad Leader Summit 2022 ये कहां पे आयोजित किया गया 2022 में जो Quad Leader Summit हुआ इसका आयोजित किया गया जपान, टोकियो, जापान में इंडिया की तरफ से नरिंदर मोदीची ने अध्यशिता की Quad यानी Quadulator Security Dialogue इसमें चार कंट्रीज हैं इंडिया, अमेरिका, आस्ट्रेलिया और जापान इसका परपस क्या है देखी इस गुरूप का कि जो इंडो पैसिफिक रीजन में जो डेमोक्रिटिक कंट्रीज हैं उनके हितों की रक्षा करना अगला कुशन वेर इस दे सेकिंड इंडिया नॉर्डिक समीट 2022 हैल्ड दूसरा जो भारत नॉर्डिक शिकर सम्मेलन है ये आयोजित किया गया फ्रेंड्स डेन्मार्क में नॉर्डिक कंट्रीज की बात करें तो पांच कंट्रीज जी ने नॉर्डिक कंट्रीज कहा जाता है जनमें हैं डेन्मार्क, आइलेंड, आइसलेंड, फिनलेंड, स्वीडन और नॉर्वे इन पांच कंट्रीज को कहा जाता है नॉर्डिक कंट्रीज बारत की तरफ से अधेशिता की प्राइम मिनेस्टर नरेंदर मोधी जी ने नेक्स्ट क्वेशन Where was the meeting of organization of Islamic cooperation held to discuss the challenges faced by Muslim countries? Muslim countries के जामने आने वाली चुनोतियों पर चर्चा करने के लिए Islamic सहयोग संगठन की जो बैटक है ये आयोजिक की गई friends इसलामाबाद पाकिस्तान में और ये edition कौन सा था? 48th edition Next question Which city will host first G20 Sherpa meeting 2022 in India? भारत में जो पहली G20 Sherpa meeting की मिजबानी की ये की उदैपुर राजस्थान ने इस meeting की अध्यशिता किसने की? अमिताप कांथ ने जो की इंडिया के शेरपा है Which country has presided over the 15th World Forestry Congress 2022? पंदरवी विश्ववानी की Congress की अध्यशिता किसने की? तो South Korea ने जो है friends इसकी अध्यशिता की है और 15th World Forestry Congress यानि इससे बहले जो 15th ये जो World Forestry Congress है Seoul South Korea में दिखे इसका आयोजन किया गया Theme क्या थी इसकी? Building a green, healthy and resilient future with forest अगला question Where is the BIMSTAC Summit 2022 held? तो BIMSTAC शिखर सम्मेलन ये कहां पर आयोजित किया गया? आज़र है Colombo, Shri Lanka में जो है इसका आयोजन किया गया Edition कौन सा था इसका ये? 5th edition Next question Where has the 5th Assembly of International Solar Alliance been held? तो FENDS बात यहां पर हुई है International Solar Alliance की जो पाँचवी जो सबा है ये कहां पर आयोजित की गई? तो FENDS इसका आयोजन किया गया New Delhi, India में एक और पॉइंट यहां रखेगा यहां पर किसमें इंडिया के तरव से चेयर्मेंशिप किसने की? तो इंडिया के तरव से चेयर्मेंशिप की R.K. Singh ने जिनके पास में Ministry है Power New Renewable Energy Ministry है इनके पास में अच्छा FENDS यहां पर बात थोड़ी सी हुई थी International Solar Alliance की तो यहां तकी का FENDS International Solar Alliance की Formation 2015 में हुई यह important है और एक Headquarter काई वार एक्जाम में पूछा जाता है गुरू ग्राम हर्याड़ा में इसका Headquarter है तो FENDS questions यहां पर complete होते हैं अब दो questions है इनके answer आप लोग बताएगा हमें comment box में पहला question है test का Which country will host the G7 Summit 2023? Second question, which country will preside over the G20 Summit 2023? तो बताएगा FENDS इनके questions के answer हमें comment box में और इसी के साथ FENDS सी वीडियो यहां पर हमारी होती है complete वीडियो काफे ज़दा important थी आपके exam point of view से Thank you so much for watching this video